Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz. और बहुत सारे आज जो TISS के एस्पिरेंट्स है 2021 के, उनकी query आ रही थी कि सर हमें कैसे TISS की प्रिपरेशन करनी चाहिए, हमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए TISSNET के बारे में, TISSMAT के बारे में। सो, आज की वीडियो के अंदर यार मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ Eligibility के बारे में, एडमिशन प्रोसीजर के बारे में, fee structure के बारे में, placements के बारे में। So my name is Anubhav Gupta, let's start. इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would request you यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। और अब आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पेज पे कनेक्ट हो सकते हो, यहाँ पे हम डेली बेसिस पे बहुत रेलिवेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं। इसके अलावा आप हमारे साथ फेसबुक ग्रुप पे भी ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे आप अपने 24/7 डाउट पोस्ट कर सकते हो एंड हमारी डाउट फैकल्टी आपके सारे के सारे डाउट्स को जल्दी से जल्दी सॉल्व कर देगी। उसके अलावा अगर आप स्टडी बज का पेन ड्राइव कोर्स प्लान कर रहे हो तो हमारी वेबसाइट है www.studybuzz.co.in, यहां जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको पेन ड्राइव कोर्स के बारे में मिल जाएगी। यहीं पे आप अपना ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो। और हर पेन ड्राइव के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जिसकी वैलिडिटी 31 मार्च 2021 तक रहेगी, जिसमें बेसिक, मॉडरेट, एडवांस लेवल तक के क्वेश्चंस होंगे, सेक्शनल मॉक्स होंगे, वीकली करंट अफेयर्स टेस्ट होंगे। इसके अलावा ये सारे फुल लेंथ टेस्ट भी आपको मिलेंगे। इसके साथ आपको एक स्टडी प्लानर का फीचर मिलता है जिसके साथ आप एक टेक्नोलॉजी की हेल्प से अपने आप को ऑर्गेनाइज कर सकते हो, अपना डेली टारगेट सेट कर सकते हो और अपना डेली टारगेट अचीव कर सकते हो। इसके बारे में आपको कोई भी query है या आपको इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे इस हेल्पलाइन नंबर 9958937705 पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं Tata Institute of Social Science के बारे में, so Tata Institute of Social Science के चार कैंपसेस हैं, जो है मुंबई, तुलजापुर, जिसमें जो सबसे ज्यादा फेमस है वो है मुंबई का इनका कैंपस। इसके अलावा इनके दो कैंपसेस और है, यानी कि टोटल चार कैंपसेस है, हैदराबाद और गुवाहाटी। यानी कि टोटल अगर हम देखें तो जो मोस्ट सॉट आफ्टर कैंपस होता है वो इनका मुंबई कैंपस है, और फिर इनके जो बाकी के कैंपसेस हैं वो है तुलजापुर, हैदराबाद और गुवाहाटी कैंप। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं टॉप कोर्सेज एंड Eligibility की, तो वैसे जो TISS है वो बहुत सारे कोर्सेज करवाता है। यहाँ पे बहुत सारे ह्यूमैनिटी साइड के कोर्सेज होते हैं, मास्टर्स और पीएचडी के कोर्सेज होते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं टॉप टू कोर्सेज जो मोस्ट सॉट आफ्टर कोर्सेज हैं वो कवर करने वाला हूं, जो है इनका ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का कोर्स जिसको हम एचआरएम का कोर्स कहते हैं, और दूसरा है organisation development change and leadership का कोर्स जिसको हम ओडीसीएल कहते हैं। तो अगर फ्रेंड्स मैं आपको सबसे पहले ये बात क्लियर कर दूं कि यार TISS आपको MBA नहीं करवाता है, इसका जो कोर्स का नाम है वो एमए होता है, यानी कि जो आपको डिग्री मिलेगी उस पे MBA नहीं लिखा होगा, बस वो एमए लिखा होगा और इसके अलावा कोई डिफरेंस नहीं है। एंड यहाँ पे जो M-, MA या MBA आप जो भी इसको कह लो, वो सिर्फ और सिर्फ एचआरएम के अंदर ही होती है। इन केस आपको फाइनेंस में करनी है, ऑपरेशंस में करनी है या किसी और ब्रांच के अंदर करनी है, then TISS is not an option for you, वो यहाँ पे ऐसी फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आपको एचआरएम के अंदर ही करनी है then TISS is a Very good option for you. And इसी के साथ जो दूसरा बहुत अच्छा इनका कोर्स है that is organisation development change और लीडरशिप का। अगर फ्रेंड्स मैं इसकी Eligibility के बारे में बात करूं तो जो Eligibility है उसके अंदर कि आप में मिनिमम ग्रेजुएशन होनी चाहिए आपकी। उसके अलावा अगर आप फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन के अंदर हो तब भी आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए, ठीक है। इन केस अगर आप ये ओडीसीएल के कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हो तो मिनिमम 2 इयर्स का प्रोफेशनल वर्क एक्सपीरियंस भी आपका होना चाहिए। लेकिन इन इस वाले कोर्स के लिए, एचआरएम के कोर्स के लिए आपको कोई मिनिमम वर्क एक्स नहीं चाहिए, तो जो फ्रेशर्स हैं वो भी इस कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं TISSNET और TISSMAT के बारे में, पहले सिर्फ और सिर्फ TISSNET होता था, अब TISSNET के साथ TISSMAT भी होता है। TISSNET क्या होता है, इसके अंदर 100 मिनट्स का क्वेश्चन, 100 मिनट्स का ये एग्जाम होता है और 100 ही इसके अंदर क्वेश्चंस आते हैं। इसके अंदर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है और जनरली ये फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी के अंदर कंडक्ट होता है। उसके बाद अगर मैं TISSMAT के बारे में बात करूं तो जैसे ही TISSNET खत्म होता है उसके बाद इनका ये TISSMAT का एग्जाम होता है। इसके अंदर क्या होता है, ये बेसिकली TISSMAT की फुल फॉर्म होती है TISS management aptitude test, is conducted immediately after TISSNET exam. इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग होती है, यहाँ पे करेक्ट करने के आपको प्लस वन मिलते हैं, वेयर एज इनकरेक्ट करने के आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है वो 0.25 होती है। उसके बाद अगर फ्रेंड्स मैं TISSNET के पैटर्न के बारे में बात करूं तो इसके अंदर जो 100 क्वेश्चंस आते हैं वो तीन सेक्शंस के अंदर डिवाइडेड होते हैं, इंग्लिश प्रोफिशिएंसी के अंदर, मैथमेटिक्स एंड लॉजिकल रीजनिंग के अंदर और जनरल अवेयरनेस के अंदर। तो जो TISSNET का एग्जाम है वो मेजरली डोमिनेटेड रहता है जीके से। तो अगर आपकी जीके स्ट्रांग नहीं है तो TISSNET का एग्जाम निकालना आपको एक चैलेंज हो जाएगा। सो, क्योंकि 40% ऑफ द टोटल एग्जाम सिर्फ और सिर्फ जीके से होता है। तो अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो देखो यार, जो इंग्लिश और मैथ्स है वो बहुत मुश्किल नहीं होती, अप टू क्लास 10th लेवल तक की होती है और जो सारे टॉपिक्स होते हैं वो आपके सामने है। अगर मैं जीके के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करूं तो politics, social studies, science, environment, sports and culture, art and culture, Indian history, इसके अलावा करंट अफेयर से भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसके अलावा ज्योग्राफी से भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, किसी भी टॉपिक से आपसे जनरल अवेयरनेस के अंदर क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इंग्लिश के भी देखो तो इंग्लिश का भी ये सिलेबस आपके सामने है। इसके बाद अगर फ्रेंड्स मैं TISSMAT के बारे में बात करूं तो TISSMAT कोई बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होता। ये फर्स्ट टाइम 2020 का जो इन्होंने एग्जाम कंडक्ट किया था, फर्स्ट टाइम TISSMAT उसके अंदर हुआ था। इसके अंदर 15 15 15 3 45 क्वेश्चंस आते हैं और टोटल 30 मिनट्स का ये टेस्ट होता है, ठीक है। और सेक्शनल कट ऑफ इसके अंदर एज सच कुछ नहीं होती। इसके अंदर आपको प्रिपरेशन लेवल भी कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट या डिफिकल्ट नहीं होती है। सो, अगर हम देखें कॉम्प्रिहेंशन भी कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं होते, बिजनेस अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस मुश्किल नहीं थे एंड डेटा इंटरप्रिटेशन भी मोर और लेस काफी डुएबल क्वेश्चंस होते हैं।
अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं फाइनल मेरिट लिस्ट कैसे बनती है, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि यार आपको जो क्वालिफाइंग होता है वो होता है TISSNET. अगर आप TISSNET को क्वालिफाई कर जाते हो तो आपके TISS MAT के मार्क्स कंसिडर करे जाते हैं। अगर आप TISSNET को ही क्वालिफाई नहीं करते तो आपके TISS MAT के मार्क्स कंसिडर नहीं करे जाते। अब जो TISSNET की कट ऑफ है वो ईयर टू ईयर वेरी कर सकती है, that depends on the difficulty level of the exam. Generally 75 marks के आसपास रहती है। अब वो 72 भी हो सकती है, 74 भी हो सकती है, 71 भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। जो एग्जाम जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स रहे हैं, जो डिफिकल्टी लेवल उस एग्जाम का रहा है। और जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ इन तीन कंपोनेंट्स को देखा जाता है अभी तक, जो कि है TISS MAT को, उसके बाद होता है प्री इंटरव्यू टेस्ट को ये 40% वेटेज देते हैं, और फाइनली पर्सनल इंटरव्यू को ये 30% वेटेज देते हैं। उसके बाद अगर फ्रेंड्स मैं टेंटेटिव टाइमलाइन के बारे में बात करूं तो जो इनके अनाउंसमेंट्स ऑफ एडमिशन है वो मिड अक्टूबर तक आते हैं, तो वी आर एज्यूमिंग इस बार भी मिड अक्टूबर या अक्टूबर एंड तक ये आ जाएंगे। लास्ट डेट जो होती है उसकी ऑल दो वीडियो चैनल के ऊपर आ जाएगी, वो रहती है लास्ट वीक ऑफ नवंबर की। TISSNET और TISS MAT का एग्जाम फर्स्ट वीक या सेकंड वीक ऑफ जनवरी के अंदर रहेगा, डिपेंडिंग ऑन द कंडीशंस, इस साल कैसी रहती है, कैसे एग्जाम्स कंडक्ट होते हैं। और जो प्री और जो प्री इंटरव्यू टेस्ट है और जो पर्सनल इंटरव्यू है वो अप्रोक्सीमेटली मिड मार्च के अंदर जाके हो जाता है। अगर फ्रेंड्स मैं fee structure के बारे में बात करूं तो जो सबसे अट्रैक्टिव चीज है टिस के बारे में वो है उसका fee structure, क्योंकि जो इनका एचआरएम का कोर्स है वो बहुत ज्यादा रीजनेबल है। उसकी अगर दो साल की फीस मैं हॉस्टल और मेस चार्जेस इंक्लूड करके बताऊं तो बहुत ज्यादा रीजनेबल है, that is 2.5 lakh rupees. इसी की वजह से इसका जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो मैनी टाइम्स हो जाता है। और जो इनका दूसरा कोर्स है ओडीसीएल का, उसकी जो फीस है that is somewhere around 9 to 10 lakh rupees दो साल की मिला के। तो फ्रेंड्स अगर ढाई लाख रुपए की फीस देके जो यहां से बच्चों की placements होती है वो बहुत अमेजिंग होती है। तो फ्रेंड्स अगर मैं placements के बारे में बात करूं तो जो इतना अमेजिंग रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, और सिर्फ एचआरएम कोर्स के बारे में बात करूं तो जो हाईएस्ट सीटीसी गया है वो गया 32.79 लाख पर एनम का, which is great. अगर मैं मीडियन सीटीसी के बारे में बात करूं तो वो गया 20.25 लाख पर एनम का, मीन सीटीसी गया 21.15 लाख पर एनम का, और मीन सीटीसी जो टॉप 20% बच्चे हैं उनका 25 लाख पर एनम से प्लस रहा है। तो यानी कि जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो मेनी टाइम्स है जो आप फीस देते हो। सो फ्रेंड्स अगर इतना अच्छा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है तो कंपटीशन भी उतना ही स्टिफ है। तो इन केस अगर आपको इस कॉलेज को कन्वर्ट करना है तो आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, एक कट थ्रोट कंपटीशन को सरपास करना पड़ेगा। एंड इन केस अगर ये आप कर जाते हो then you can be sure कि आपका फ्यूचर थोड़ा सा सिक्योर और थोड़ा सा काफी ब्राइट हो सकता है, because limited fees देके अराउंड 2.5 लाख की फीस देके अगर आपकी 22, 21 लाख तक की भी जॉब लग जाती है then it is considered a great return on investment. तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर जिसमें मैंने आपको टिस, TISSNET और TISSMAT Eligibility और सब चीजों के बारे में बताया हो। सो अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर कर देना। अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हो।
या फिर आप हमें ईमेल भी कर सकते हो। प्लीज हमारे साथ आप इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो जाना। और अगर आपको पेन ड्राइव कोर्स ऑर्डर करना है या आपको कोई और डिटेल्स चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के ऊपर भी मिल जाएगी, that is W W W dot Studybuzz dot co dot in. So all the best friends, thanks a lot, God bless you.